आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which one is not a unicellular organism? पूछा गया है कि चारों में से कौन सा unicellular organism नहीं है। तो unicellular organism का मतलब होता है कि जहाँ पे सिंगल सेल प्रेजेंट रहता है और सिंगल सेल छोड़ के इनके बॉडी में कुछ और प्रेजेंट नहीं रहता है, ऐसे ऑर्गेनिज्म को यूनिसेलुलर कहा जाता है। दूसरे ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, जहाँ पे मैनी सेल्स दिखाई देते हैं और इनका बॉडी मैनी सेल्स के एग्रीगेशन से बना हुआ रहता है। तो चलिए देखते हैं कि क्या क्या ऑप्शंस प्रोवाइडेड है। तो फर्स्ट है बैक्टीरिया। बैक्टीरिया जो है ये पर्टिकुलरली यूनिसेलुलर होता है, क्योंकि इनके एक ही सेल में अगर देखा जाए तो न्यूक्लियस भी अटैच्ड होता है। बाकी जो ऑर्गेनेलीज होते हैं जैसे कि हम कह सकते हैं माइटोकॉन्ड्रिया, क्लोरोप्लास्ट, फिर बाकी सारे सब्सटेंसेस जैसे एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये सारे यहीं पे रहते हैं और साइटोप्लाज्म भी यहीं रहता है। इसलिए इनको यूनिसेलुलर कहा जाता है क्योंकि ये सारी चीज़ें एक ही सेल में पाई जाती हैं। तो मशरूम का बात करें तो मशरूम जो है वो इंक्लूड होता है इन द फंगी, और इसी वजह से मशरूम जो है ये मैनी सेल्स से बना हुआ रहता है और ये मल्टी सेलुलर है। तो हमारा करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा मशरूम। वहीं ईस्ट का बात करें तो ईस्ट जो है ये भी यूनिसेलुलर होता है, ये एक ऐसा फंगी है जो कि यूनिसेलुलर फंगी है। और एमीबा जो है ये भी वन सेल से ही काम करता है और इनका जो लोकोमोशन होता है वो with the use of pseudopodia हो जाता है, जिसके थ्रू ये लोग एनगल्फ करते हैं फूड को और लोकोमोट भी कर पाते हैं। तो बेसिकली जो मल्टी सेलुलर है यहाँ पे वो है मशरूम और उसी को हम टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।